Hello, welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, ठीक है, जो कि आपका क्वेश्चन नंबर 26 हो जाएगा। सबसे पहले हमने 1 से 25 तक, ठीक है, एक एक करके डिस्कस कर लिए। आपके शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन हम पढ़ रहे हैं यहाँ पर, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, ठीक है, जो कि आपका केमिस्ट्री का पोर्शन है, जिसमें ड्रग्स यूनिट है, ठीक है। तो अब तक हमने एक ड्रग्स के बारे में पढ़ लिया, ठीक है, प्रोफ्लेविन, ठीक है, क्या पढ़ा था? प्रोफ्लेविन पढ़ा था। अब हम पढ़ेंगे सेकंड आपका है क्वेश्चन नंबर 26, कह रहा है क्लोरोएम्फेनीकॉल प्रतिजैविक पर टिप्पणी लिखिए, ठीक है। क्लोरोएम्फेनीकॉल आपका क्या है, ठीक है, ये आपको बताना है। ये एक प्रकार की दवाई है जो कि आपकी कैसी होती है, एंटीबायोटिक्स होती है, ठीक है। तो इसके बारे में आपने लिखना है, ठीक है, शॉर्ट में लिखना है, बहुत ज़्यादा लॉन्ग में नहीं लिखना है, ठीक है, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए, क्लोरोएम्फेनीकॉल की अगर हम बात करें तो कह रहा है यह एक मुख्य प्रतिजैविक है, ठीक है। क्या है आपका? मुख्य एंटीबायोटिक्स है। कैसा है? एंटीबायोटिक्स है, ठीक है। यह है प्रोपेन वन थ्री डाई ईल नहीं die all, one three di ol का व्युत्पन्न है, ठीक है। ये जो आपका क्लोरोएम्फेनीकॉल है ये किसका डेरिवेटिव है? प्रोपेन वन थ्री डाई ऑल का, ठीक है। यानी कि प्रोपेन वन थ्री डाई ऑल से ही इसका उत्पन्न हुआ है, ठीक है, किसका? क्लोरोएम्फेनीकॉल का, ठीक है। तो इसका अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें, केमिकल फार्मूला अगर इसका देखें तो क्या हो जाएगा, ये है आपका कुछ ये है, ठीक है, क्या है 1 2 3, ठीक है। तो 1 वाले पे आपका लगा है एक ओ एच और ओ एच एक आपका 3 कार्बन पे लगा है, ठीक है। तो इसलिए क्या हो जाएगा आपका 1 3, ठीक है, 1 3। अब क्या है, 1 2 3, 3 कार्बन पे क्या लगा देते हैं, प्रोपेन लगा देते हैं, ठीक है, प्रोपेन, पी प्रोपेन, ठीक। अब देखो 1 3 प्रोपेन और दो इसमें ओ एच ग्रुप लगे हुए हैं, इसलिए क्या लगा दो, डाई ऑल, ठीक है। तो हो जाएगा 1 3 प्रोपेन डाई ऑल, ठीक है, क्या हो जाएगा 1 3 प्रोपेन डाई ऑल। या इसकी जो पोजीशन है इसको आप इस तरह से भी लिख सकते हो कि प्रोपेन 1,3 डाई ऑल, ठीक है, क्या हो जाएगा प्रोपेन 1 3 डाई ऑल इसका नाम हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें लग गया एक आपका दूसरा और ग्रुप, यहाँ पर जो कार्बन था इससे मान लो क्या था आपका हाइड्रोजन, ठीक है, यहाँ से हाइड्रोजन आपका चला गया, ये था आपका फिनॉल। ये जो ग्रुप लगा हुआ है ये क्या था आपका, मान लो नाइट्रोफिनॉल, ठीक है, पैरा नाइट्रोफिनॉल, ठीक है, पैरानाइट्रोफिनॉल। अब यहाँ से जो इसका OH था, ठीक है, इस पे OH लगा रहता है तभी तो ये होगा आपका कुछ इस तरह से। यहाँ पर आपका NO2 लगा हुआ है और यहाँ पर क्या लगा होगा आपका OH, और इस कार्बन से जो H था ये दोनों आपके बाहर निकल जाएंगे और इस कार्बन से जाके ये बेंजीन रिंग आपकी जुड़ जाएगी, ठीक है, फिर ये स्ट्रक्चर बन जाएगा। तो इस पर क्या लग गया आपका, एक और लग गया आपका पैरानाइट्रोफिनाइल, ठीक है, क्या लग गया, पैरानाइट्रोफिनाइल ग्रुप लग गया आपका इस पे, ठीक है, किसके साथ में लग गया, जो हमने पढ़ा था प्रोपेन वन थ्री डाई ऑल, ठीक है, इसके साथ में एक आपका पैरानाइट्रोफिनाइल ग्रुप और लग गया। तो अब इसका नाम क्या हो जाएगा, पहले कार्बन से लगा हुआ है, ठीक है, तो नाम क्या हो जाएगा, डाइक्लोरो, डाइक्लोरो एसिटो एसिटामाइडो, ठीक है, तो ये हो जाएगा डाइक्लोरो, ठीक है, यहाँ पर दो क्लोरीन लगे हुए हैं आपके इस कार्बन से, ठीक है, तो क्या हो जाएगा टू डाइक्लोरो एसिटामाइडो, दूसरे कार्बन पे आपके दो क्लोरीन ग्रुप लगे हुए हैं, बाकी ये जो ग्रुप आपका बचा है इसे एसिटामाइडो कह दिया, ठीक है, तो हो जाएगा टू डाइक्लोरो एसिटामाइडो वन पैरानाइट्रोफिनाइल। तो फर्स्ट वाले कार्बन पे आपका क्या लगा हुआ है, ये ग्रुप लगा हुआ है, ठीक है, जिसका नाम क्या है, पैरानाइट्रोफिनाइल। बाकी आपका प्रोपेन वन थ्री डाइऑल बचा हुआ ग्रुप आपका क्या है, प्रोपेन वन थ्री डाइऑल है, ठीक है, तो ये इसका क्या है, आईपीएसी नाम है, ठीक है, क्या है, आईपैक नेम है इसका, ठीक है। कुछ प्रॉपर्टीज हैं इसके, कुछ गुण हैं, उनको देख लो। प्रॉपर्टीज, ठीक है, यह सफ़ेद अथवा स्लेटी रंग का क्रिस्टलीन पाउडर है, ठीक है, कैसा पाउडर है आपका, क्रिस्टलीय, कैसा है, सफ़ेद या स्लेटी रंग का आपका क्रिस्टलीय पाउडर होता है, ठीक है। दूसरा, यह गंधहीन व कड़वा स्वाद का है, ठीक है, इसका स्वाद कैसा होगा, कड़वा, चखने पर कैसा लगेगा आपको, कड़वा, गंधहीन, ठीक है, सूंघने पर आपको किसी भी प्रकार की स्मेल नहीं मिलेगी, ठीक। थर्ड कह रहा है पानी में घुलनशील है, ठीक है, पानी में आसानी से ये घुल जाता है। उपयोग की अगर हम बात करें तो कहाँ कहाँ कौन कौन सी बीमारियों में इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। यह बहुत उपयोगी प्रतिजैविक है, कैसा है, बहुत उपयोगी एंटीबायोटिक ड्रग है, ठीक है। इसका उपयोग निम्न बीमारियों में किया जाता है। कौन कौन सी बीमारियां हैं जिनमें आपका इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। क्या है, क्लोरोएम्फेनीकॉल, ठीक है। तो पहला बीमारी क्या है, टाइफाइड व पैराटाइफाइड। तो ये जो आपका टाइफाइड बुखार होता है इसमें भी आपका ये जो दवाई है क्लोरोएम्फेनीकॉल, इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। दूसरा क्या हो जाएगा आपका, मेनिनगाइटिस, क्या हो जाएगा आपका, मेनिनगाइटिस, ठीक है। तो इसमें भी इसका उपयोग किया, ठीक है, तो मेनिनगाइटिस, ठीक है, इसमें भी आपका इसका क्लोरोएम्फेनीकॉल का उपयोग किया जाता है, ठीक है, क्लोरोएम्फेनीकॉल, ठीक है, मेनिनगाइटिस, ठीक है। ये मस्तिष्क संबंधित जो बीमारी होती है।
ठीक है। थर्ड आपका क्या हो जाएगा, यूटीआई, ठीक है, यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन, ठीक है, यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन, अगर आपके मूत्र मार्ग में किसी भी प्रकार का छोटा मोटा इन्फेक्शन है तो उसमें भी इसका जो है यूज किया जाता है। फोर्थ क्या हो जाएगा, रिकेटेशियल इन्फेक्शन, क्या है आपका, रिकेटेशियल इन्फेक्शन, जैसे जू पतंगा आदि काट लेते हैं, ठीक है, आदि के काटने पर इन्फेक्शन हो जाता है तो उसमें भी आपका क्लोरोएम्फेनिकॉल का उपयोग किया जाता है। कह रहा आँख कान के इन्फेक्शन में, आँख का इन्फेक्शन हो या आपके कान में इन्फेक्शन हो तब भी आप क्लोरोएम्फेनिकॉल का उपयोग कर सकते हैं। नेक्स्ट है त्वचा इन्फेक्शन, ठीक है, आपके त्वचा में जैसे चर्म रोग वगैरह या त्वचा में कोई छोटा मोटा इन्फेक्शन है, ठीक है, संक्रमण है, तो उसमें भी आप क्लोरोएम्फेनिकॉल का उपयोग कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपका हो जाएगा सेप्टी कैसमिया, सेप्टिकेमिया, ठीक है, ब्रेन एब्सेस, ठीक है, क्या है, सेप्टी कैस, सेप्टिकेमिया, ठीक है। तो इसकी अगर हम बात करें सेप्टिकेमिया की, तो सेप्टिसीमिया, ठीक है, क्या है आपका, ब्रेन एब्सेस, ठीक है। तो ये इसमें एक प्रकार का जैसे आपके बॉडी में कोई संक्रमण है, कोई इन्फेक्शन है, जैसे आपका लंग्स का इन्फेक्शन है या ब्लड का इन्फेक्शन है, तो ठीक है, इसमें जो आपका बैक्टीरिया होता है वह ब्लड के साथ बहकर पूरे बॉडी में चला जाता है, ठीक है। तो वो कंडीशन आपकी क्या हो जाती है, सेप्टिसीमिया, ठीक है, क्या हो जाती है, सेप्टिसीमिया। ट्रेड के अगर नाम की बात करें, इसके ब्रांड के नाम की बात करें तो क्या हो जाएगा, क्लोरोमाइसिटिन और क्लोरोस्ट्रेप, ठीक है, क्लोरोमाइसिटिन, क्लोरोस्ट्रेप, ये कुछ ब्रांड है इसकी, ठीक है, किसकी, क्लोरोएम्फेनिकॉल की, ठीक है, किसकी, क्लोरोएम्फेनिकॉल की, ठीक है। तो केवल आपको इतना ही लिखना है क्लोरोएम्फेनिकॉल में, ठीक है, टिप्पणी लिखने को पूछेगा, बस आपको इतना ही लिख देना है और आपका जो है क्वेश्चन हो जाएगा, ठीक है। ये इसका केमिकल फार्मूला है, तो अच्छे से देख लेना। ठीक, चलिए क्वेश्चन यहाँ पे ख़त्म हो जाता है, मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ, तब तक के लिए thanks for watching and share the video, thank you guys.